कास्ट बेस्ड सेंसस का चैलेंज आपके सामने खड़ा हुआ है, क्योंकि एनसीपी कह रही है कि कास्ट बेस्ड सेंसस होना चाहिए, छगन भुजबल या बाकी सारे नेता कह रहे हैं। BJP का रवैया अब तक उसको लेकर साफ नहीं है। कल प्रधानमंत्री ने उस, उस पर आलोचना भी की है कि कास्ट बेस्ड सेंसस को लेकर। तो आपकी भूमिका क्या रहेगी? क्या Maharashtra में कास्ट बेस्ड सेंसस का सपोर्ट आपकी, आपकी गवर्नमेंट करेगी?
देखिए, पहली बात तो कास्ट बेस्ड सेंसस ये शब्द ही गलत है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये बता दिया है कि सेंसस ये स्टेट नहीं कर सकते, ये सर्वे है, इट्स अ सर्वे।
ठीक है, सर्वे।
और इस प्रकार का एक एम्पेरिकल सर्वे हम लोग पिछले समय भी करा चुके हैं Maharashtra में। सबसे महत्वपूर्ण दो चीजें इसमें है। देखिए, कास्ट बेस्ड सर्वे को किसी की ना नहीं हो सकती है, लेकिन इसमें जो एकदम मूलगामी बातें जो है उसको हमको ध्यान में लेना पड़ेगा। पहली बात, देश में 2011 में एक इस प्रकार का सोशो इकोनॉमिक कास्ट सर्वे हुआ था, लेकिन उसके बाद ManmohanSingh जी ने ही उस समय निर्णय लिया था कि इसके आंकड़े डिक्लेयर नहीं किए जाएंगे।
हम्म।
क्यों नहीं किए जाएंगे? इसके कुछ कारण है। आज भी देखिए, बिहार ने सेंसस या सर्वे करने के बाद जो आंकड़े घोषित किए, अब वहां पर लड़ाई जुड़ गई है। कुर्मी कहते हैं हम इतने कम नहीं है, कोयरी कहते हैं हम इतने कम नहीं है, और कोई कम्युनिटी कहती है हम तो 6% हमको 2% दिखाया गया है। तो इसलिए इसका जब तक ऑथेंटिक मॉडल तैयार नहीं होता है, कोई मॉडल नहीं ऑथेंटिक।
बट सर वो तो करना ही पड़ेगा ना। आपकी स्टेट पे भी मराठा समाज कह रहा है कि हमें आरक्षण चाहिए, धनगर समाज कह रहा है कि हमें अलग से आरक्षण चाहिए, आपने वादा भी किया था उनको। ऐसे में आपको ये तो करना ही पड़ेगा। जब तक आप उसका आकलन नहीं करेंगे तब तक आरक्षण की घोषणा कैसे करेंगे?
नहीं नहीं, देखिए, इसीलिए जो हमारा बैकवर्ड क्लास कमीशन होता है, जब ये आरक्षण की मांगे उनके पास जाती है तो वो पद्धति तय करते हैं किस प्रकार से इंपेरिकल डेटा हम जमा करें, किस प्रकार का सर्वे हम करें, उस प्रकार का इंपेरिकल डेटा वो जमा करते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि कुल मिलाकर समझ लीजिए, अब बिहार ने कुछ एक निर्णय किया है, अब हमको देखना पड़ेगा उसका परिणाम क्या है, उसकी ऑथेंटिसिटी क्या है, ये सारी चीजें देखने के बाद ही इसके ऊपर डिस्कशन हो पाएगा।
तो आज की स्थिति में आपके आपके सामने इस तरीके का कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि यहां पर ये मांगे बढ़ना शुरू हो गया है।
नहीं, देखिए, हमने बार-बार ये कहा है कि इंपेरिकल डेटा तैयार करने के लिए हमारी ना नहीं है, we are for empirical data. लेकिन जिस प्रकार से बिहार ने किया या जिस प्रकार से इससे पहले कभी किया गया है, उसमें के शॉर्टकमिंग्स तो आपको दूर करने पड़ेंगे। आखिर में हम देश में जाति जाति में लड़ाई नहीं कर सकते। हमारा उद्देश्य क्या है? देश के पिछड़े, देश के ओबीसी, इनको हम आगे कैसे ले जाए, उनके लिए अच्छी योजनाएं कैसे कर पाए, देश के विकास में हम उनको किस प्रकार से ला पाए। आज देखिए, मोदी जी की सरकार ने ओबीसी के लिए जो किया, इससे पहले कभी नहीं हुआ। देश में ओबीसी का आयोग तो कई सालों से था, लेकिन उसको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा देकर उसके माध्यम से ओबीसी समाज के लिए अलग-अलग फैसले जो लिए गए तो मोदी जी ने लिए। तो मैं ये इतना ही कहना चाहता हूं कि अल्टीमेटली हम लोगों को एस्पिरेशंस भी पूरे करने हैं, लेकिन एस्पिरेशंस पूरे करते समय मेथोडोलॉजी ऐसी होनी चाहिए कि हम जाति-जाति में लड़ाई न करें।